हेले मुश्कार दोस्तों कैसे आप सभी एवर फिर्स आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल प्रफिटेस्ट्रे में तो फाइनली आपका तीन डिवीजन से तीन जोन से आपका जो अपेंडिसिप का है उसका ज्वाइनी का मेरिट लिस्ट या बोल सकते ह फाइनल इस्ट रिलीस कर दिया गया है बात करें वो तीनों जोन में कौन कौन से जोन है तो सबसे पहला आपका आता है ECR, East Central Railway दूसरे नमबर का बात करें तो उसमें आपका आता है WCR, West Central Railway और तीन नमबर में बात करेंगे तो SCR जीसमें आपका सिकंद्राबाद जोन से आपको देखने को मिलेगा South Central Railway में सबसे पहला बात करें तो ECR में आपका मिलेगा आपका दानापूर जोन से कहां से दानापूर का आपका जौाइनिंग देखने को मिलेगा Appendicip का और West Central Railway में बात करेंगे तो आपका भोपाल का देखने को मिलेगा और वही SCR में तो मैंने बता दिए सिकंद्राबाद से South Central Railway का तो तीनों का हम लोग merit देखेंगे और तीनों का ज्वाइनिंग लिस्ट भी देखेंगे सारा process देखेंगे आज की इस वीडियो में इससे पहले जो लोग भी channel पर ने है channel के दो सबस्क्राइब करके bell प्रेटन का का दीजेगा ताकि appendices से जुड़ी सारी video का notification सबसे पहले अब तक iska notification मिलता है और इससे जुड़ी जीतरी भी सरकारी भरतियां आती है उसका भी नोडिफिकेंट सबसे पहले आपको प्रॉफिट दौरा दिया जाता है तो तीनों हम डिविजन पर जाएंगे तीनों जोन पर जाएंगे और एके करके सारा जोईनिंग का जो भी डिटेल है कितने तारिक को आपका जोईनिंग होगा और आपको कहां पर आपको जाना किस जगा पर जाना सारा कुछ उसमें मेंसर किया गा फाइनल कितने केंडिटेट को सौट लिष्ट किया गया यह भी उस नोडिफिकेशन में बताया गया है आगे बाद ने इस पहले बता देता हूं कि कुछ अपेटी से जो रेल्वे के द्वार रिलीज केगी है उसका फार्म अभी तक भरा रहा आभी तक आपना नहीं भार है तो वीडियो को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर इसका लिंक बिल जागा वहां से आप देखकर इस टेप बाइस टेप फरम भर सकते हूं या फिर हमसे अमारा wortsep group कर लेंगा पूटी इसका बहरती निकला उसका भी फरम भरा रहा तीन नमबर बात करेंगे तो आपका GDS का लेवल पर जिसमें आपका no exam से जो आपका 10th के marks पर merit बनेगा उसका भी फरम भरा रहा तो इत कमेंट कर दीजिएगा अब हम चलते हैं एक एक जोन्स को आपका लेंगे और इसका मेरिट लिस्ट भी फाइनली देखते चलेंगे सबसे पहले हम चलते हैं आपका ECR साउथ सेंटर्ल रेलवे के ओफिसल नोडिफिकेशन जो आपका डानापूर का डिविजन से रिलीज किया गया है उसका जोनी के रिगार्डिंग जीतने भी आपका डाउट बन सकता है सारा कुछ किलियर करने की कोशिश करेंगे आज किस वुडियो में तो देखिए हम पहले नोडिफिकेशन पेच पे आ गया है जो आपका इसी आर रेलवे के द्वारा रिलीज किया गया है तो जो लोग भी इसका फॉर्म भरहते जिनका सेलेक्शन हो गया था वेगरा सब कुछ हो गया था उनका फाइनली मेरिट निस निकल गया है और आप उनका मेडीकल होगा क्या मेडीकल गर्णी अपको कहा पर जाने कितनी तारीक को जाना किया गया लेकी चांडूर किया गया है तो सबसे पहले बात करें आपका देखिए nuclear number पैनल नंबर और अपके बाद candidate नें फादर नें उसके बाद कौन साट्रेट से candidate belong करता है और finally merit date और venue मतलब किस date में आपको कहा पर जाना है अपना medical कराने के लिए तो serial number में बात करें तो देखिए आपको यहाँ पर सारा कुछ हो रहा होगा यहाँ पर panel number भी आपका दिया हुआ है candidate name भी दिया हुआ है तो देखिए आपको एक से लेके candidate number 21 तक ठीक है 21 तक आपको जाना है 17 तारीक को जाना है venue का बात करें तो देखिए CMS office दानापूर नियर दानापूर railway station यहाँ आपको जाना है एक से लेके जो 21 serial number तक है उन candidate को कितना तारीक को जाना है तो आपका 17 माई को जाना है कहाँ पर आपको जाना है CMS office दानापूर नियर दानापूर railway station यहाँ पर आपको जाना है 17 तरीक को next candidate को कब जाना है वो दिबाद कर लेते हैं तो आपका देखिए 21 ता आपका serial number आपका 21 से 21 से लेकर 41 तक मतलब 22 candidate का slot बना गया है 21 से लेकर 41 तक आपको जाना है 19 माई को जाना है बात करें place का कहां जाना है तो same वहीं पर जाना है आपका CMS office दानापूर नियर दानापूर railway station जिनका serial number 21 से 41 के बीचे आप देख लोगे कि आपका नाम है या नहीं अगर होगा तो हमें 21 से लेकर 41 तक ठीक है इन लोगों को जाना है 19 माई को जाना है कहां पर CMS office दानापूर नियर दानापूर railway station चलिए next बात करते हैं तो देखिए आपका next में हम देखेंगे कि आपका 42 से लेके 62 उसके बाद देख लेके इस्क्रॉल करके क्या निच्छ दानापूर नियर दानापूर railway station इनका जो medical होगा वो 23 माई के date में होगा तो finally हम लोग ECR का जो भी update था वो हम लोग देख लिए आप चलिए हम चलते हैं WCR West Central Railway की दौरा जोइनिंग को लेकर क्या notice release क्या गया है उसे हम देखते हैं तो देखिए आप हम आगए हैं WCR West Central Railway के official notification में जो आपको जोइनिंग के regarding publish की गई है WCR मतलब पसी मध railway कारेले आपका देखिए दिनांग 10 माई को आपको ये जो है notice वो release की गई है यहाँ पे लिखावा है बुलावा पत्र चलिए के करके सारा कुछ पढ़ते जाएंगे ताकि आपको कोई प्राब्लम ना हो दिनांग आपको दस्तारी के देखिए विशाय देखिए appendici 1961 के अंतरगर सडिपुका भुपाल के सत्र 21-22 के लिए एक टपेंडिसी प्रसिक्षोकी की भरती बाबत संदर में देखिए रेलवे भरती प्रकोष्ट जबलपूर के अधी सूचना दिनांग 6-10-2021 को जी इसका नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था पात्र आपका सावारी डिबा पुना निर्मान कारखाना निसात पूर भुपाल में एक्टा पेंडिसी प्रसिक्षोकी भरती हेतु रेलवे भरती कोष्ट जबलपूर द्वारा संदीन परत के तहत अधी सूचना जारी की गई थी प्राप्त आवेदनों के अधार पर दस्तावेज सत्कापन में परियुक्त घोसित अभ्यारती सूची संगलन को एक वर्षी प्रसिक्षन पर निवक्ती हेतु सड़ी पुका भुपाल में बुलाया गया है अता आप सभी दस्तावेज पूर्ण कर संगलन सूची में अंकी तीथी के अनुसार दिनांग देखे यहाँ पर आपको ज्वाइनिंग का डेट दे दिया है अगर अब 17 और 18 माई को मैं WCR जोन का बात कर रहा हूँ वेस्ट सेंटरल रेलवे के ओफिसियल जो इसका एड्रेस अगर वहाँ नहीं पहुँचोगे तो आपका जो केंडिडेचर है उम्मेद्वारी जो है उसको निरस्त कर दिया जाएगा सभी ही देखिए सभी चैन अभ्यारती को अपेंडिसी पोर्टल पर RDAT भोपाल में स्विक्रित मिलने के पशाथ अपेंडिसी पोर्टल पर उसके द्वारा कॉंट्रेक्ट लेटर जेनरेट होने पर सड़िपुका भोपाल एक्ट अपेंडिसी प्रसिक्षन है तो प्रदस् कर चीफ वर्क्षॉप मनेजर कोच उसके बाद देखिए वर्क्षॉप इसाथ प्रुभोपाल 462010 में अपना संबंदी त्रेटर में अप्लाई करें जिन अभ्यारती ने यह आपका लिंक दिया हुआ है वे पोर्टल पर विधिवत पंजियन कराकर पंजियन करमाग अभी प्राप्त नहीं किया है वे ततकाल इस प्रकिरिया को पूर्ण कर ले अने था उनका ऑनलाइन जो कंट्रेक्ट जनरेट नहीं हो सकता और आपको 17 और 18 तारीक को जॉइन कर लेना है जाके ठीक है देखिए जौइनिंग है तू सवारी डिबा पूनन निर्मान देखिए आप अधारी तितिक उपस्तित नहीं होने पर उमिद्वारे को निरस्त कर दिया जाएगा देखिए टोटल आपका 42 स्टुडेंट को सॉट लिस्टेट किया गया चलिए देख लेते हैं आपका सब पूछ देखिए यहां पर सारा कुछ आपका मेंसन किया गया है कि क्या क्या कि आपको सारा कुछ सम्मिशन करना है ठीक है और आपको क्या क्या रिमार्क में देखें रिमार्क में आपको required किम्हत्डे कि a StateCast certificate आपको नहीं चले गवाँ पर इसेंट्रल का ही certificate लगाना है आप ठीली फाइनली लास्ट बात करते हैं कि SCR में सिकंद्राबाद का जो लेकर अपडेटा है जोानिंग को लेकर वो फाइनली क्या हैं तो देख़ें आप हम देखें SCR सिकंद्राबाद जो डिविजन है उसका जो फाइनल अपडेट आया है वो देख लिए जी जो आपका 10 माई के डेट में पब्लिश किया गया देखिए टू नेम एंड एडेस एस पर दी लिस्ट अटेस्ट फ्रॉम पेज नंबर दो से ले के 28 तक सब में देखिए ट्रेनिंग ऑफ एक्ट अपेंडिसिप्ट अंडर अपेंडिसिप्ट 1961 रेफ्रेस में आपका और आपको कौन सा यूनिट अलाव किया गया है और डेट आप रिपोर्ट आपको कौन से डेट में रिपोर्ट करना है तो देखिए 8-6 मतलब 8-0 से आपका ज्वाइनिंग शुरू है आपका बात कर लेते हैं कि कितना केंडिडिट को शॉट लिस्टेट किया गया है और आपका देखिए आपके ट्रेड वाइस भी सारा कुछ मेंसाने के फीटर में क्या है यूनिट अलावट है जो यूनिट आपको अलावट है उस यूनिट पर आपको जाना है बात कर लेते हैं आपको लास्ट पेस पर हम जाएंगे तो यह लिस्ट में आपका कैटेगरी मुबाइल नंबर तक सो हो रहा है और आपको यहां 20 तारिक को जोइन करना है ठीक है 20 तारिक से फर्स्ट वाल आपका जोइनिग देखेंगे तो फर्स्ट वाले साहिद आपको आठ जून से ही जोइनिग करने के लिए बोला गया है फर्स्ट आप लोगे लिए बहुत बहुत जादा जरूई था इसलिए वीडियो को लाइक और सारे फ्रेंड में सेर कर दीजेगा ताकि जो लोग भी अभी तक इंतजार कर रहे थे कि ECR या अपका दानापूर से हो या फिर WCR भोपाल से हो या फिर SCR आपका सिकंद्राबार से हो साह के लिए अपना ज्वाइनी को कंफर्म कर सके चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक सेर कर दीजेगा मिलते अगली वीडियो में तब तक लिए जाहिंद जय भारत